आज मैं आपको मिट्टी पलट हलों के साथ कुछ एडजस्टमेंट या संलग्नक के बारे में बता रहा हूँ। इसमें पहला है Coulter. Coulter क्या है? Coulter एक विशेष प्रकार का एडजस्टमेंट है जो कुण की मिट्टी को काटता हुआ चलता है और पीछे की ओर कुण की दीवार को भी साफ करता है। इसका मुख्य काम खेत में खड़ी घास को काटकर मिट्टी में दबाने के लिए किया जाता है। Coulter दो प्रकार का होता है, चाकूनुमा या स्थायी Coulter. इसको नाइफ टाइप या स्टेशनरी Coulter भी कहते हैं। दूसरा है तवातार या लुढ़कवा Coulter, इसे रोलिंग या डिस्क Coulter कहते हैं। तो सब सर्वप्रथम आपको मैं चाकूनुमा, सरकवा या स्टेशनरी या नाइफ टाइप Coulter के बारे में बता रहा हूँ। इसका एग्जाम में जो है चित्र भी बनाने के लिए आता है, जैसे आएगा कि चाकूनुमा या सरकवा Coulter का चित्र बनाइए, तो ये फिगर है इसका, इसको आप प्रैक्टिस करेंगे। चाकूनुमा Coulter की आकृति छुरे के आकार की होती है। इसे आगे की तरफ हरीश के साथ इस प्रकार जोड़ा जाता है कि Coulter के केंद्र बिंदु और दाबरोधी के बीच 55 से 85 डिग्री का कोण बने, परंतु जहां भूमि के अंदर हल के सामने कंकड़ पत्थर ज़्यादा आने की संभावना है, वहां Coulter को थोड़ा और पीछे की ओर लगाया जाता है, जिससे कि Coulter के साथ अड़चन पड़ने पर हल भूमि से बाहर निकल आए और हल के साथ कोई प्रॉब्लम ना हो। सामान्य कार्य के लिए Coulter को नोक यानी फार की नोक से, Coulter की नोक जो है फार की नोक से एक दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर से डेढ़ सेंटीमीटर ऊपर की तरफ और एक दशमलव दो सेंटीमीटर बिना जुती भूमि की ओर सेट किया जाता है। इसको फार की नोक से सवा से डेढ़ सेंटीमीटर ऊपर रखते हैं तथा सवा सेंटीमीटर जो बिना जुती भूमि होती है उस तरफ सेट करते हैं। और अगर Coulter सही से सेट नहीं होगा तो ये सही काम नहीं करेगा। और दूसरा जो Coulter है वो डिस्क टाइप या तवेदार Coulter इसको बोलते हैं, डिस्क टाइप या तवेदार Coulter. इस ये जो है डिस्क या तवे का आकार होता है, जिस तवे के किनारे जो बहुत पैने होते हैं यानी तेज होते हैं, और इसको एक सैंग की सहायता से हरीश के साथ हल तल के आगे लगाया जाता है। इसे भी फार की नोक के ऊपर जो लैंड साइड की ओर यानी दाबरोधी की ओर Coulter को एक से डेढ़ सेंटीमीटर पर सेट किया जाता है और इससे Coulter के धुरे से लंबवत रेखा ठीक फार की नोक पर जाएगी। तो इसको आप इस फिगर में भी देख सकते हैं। ये जो है ये देखिए यहाँ पे ये डिस्क टाइप का Coulter बनाया है। ये डिस्क टाइप का Coulter है और ये फार की नोक से ऊपर है और ये एकदम उसकी सिधाई में है। यहाँ हरिस से जोड़ दिया गया है और पीछे की तरफ़ ये दाबरोधी या लैंड साइड है। ये जो दूसरा फिगर यहाँ पे दिया गया है, ये Jointer है। इसी प्रकार का एक और एडजस्टमेंट है। इसका आप फिगर ध्यान से देखिए। इसमें ये हरीस ये हरीस है, ये आपका हलतल है। इसके आगे फार की नोक से ऊपर ये Jointer को सेट किया है। Jointer जो है मिट्टी पलट ही जैसा मतलब उसके देखने में हूबहू ऐसे लगेगा, लेकिन ये आकृति छोटी होती है। तो इसको भी Coulter की भांति ये मिट्टी पलट यानी मोल्ड बोर्ड से मिलता जुलता एक संरचना है। ये मोल्ड बोर्ड यानी Jointer क्या है, इसकी शकल मिट्टी पलटने वाले हल से मिलती जुलती है, आकार में बहुत छोटा होता है और इसको एक तरह से मिट्टी पलट हल का एक सैंपल मान सकते हैं, एक नमूना मान सकते हैं। इसे जो है हल तल के आगे लगाया जाता है और ये घास को खुरचता हुआ हल्की सी पाँच सेंटीमीटर गहरी जुताई भी करता है, जिससे जो है घास कट जाती है और इसके पीछे हल द्वारा इस घास को मिट्टी में दबा दिया जाता है और ये सड़ कर खाद का कार्य करती है। तो Jointer लगाने से दो लाभ है, पहला तो घास को काट दिया जाता है, दूसरा जो है ये घास मिट्टी में दब जाती है। और कभी-कभी यदि आप चाहें तो Jointer और Coulter को एक साथ भी लगा सकते हैं। लेकिन यदि खेत में कोई खड़ी फसल हो या हरी चारे की फसल हो या बहुत बड़ी बड़ी घास हो, तब वहाँ पर Jointer और Coulter काम नहीं करेगा। उसके जगह पर वीड हुक, एक यंत्र है वीड हुक, इसको लगाया जाएगा। यह क्या होता है, या लोहे का एक मुड़ा हुआ सरिया होता है जिसकी लंबाई ढाई से तीन दशमलव एक सेंटीमीटर तक होती है। वीड हुक को हल के आगे की ओर लगाया जाता है तथा यह आगे उसके बराबर में ही रहता है और इसको क्लेविस जो होता है और गेज व्हील, या तो क्लेविस या तो गहराई नियामक या गेज व्हील के धुरे के साथ जोड़ दिया जाता है। इसका प्रयोग उस समय किया जाता है जब खेत खेत के अंदर जो है खूब बड़ी बड़ी घासें हों या किसी चारे की फसल हो और उसकी जुताई करनी हो, तो ये क्या वीड हुक क्या करता है, उस बड़ी बड़ी घास या चारे की फसल को आगे की तरफ गिरा दिया, आगे की तरफ गिरा देता है, जिससे जो बैल होते हैं उनको चलने में आसानी होती है और पीछे हल द्वारा जुताई किया जा सकता है। तो इस प्रकार ये आज तीन एडजस्टमेंट मैं आपको बताया हूँ, यानी ये हर एक कह सकते हैं कि हल के सहायक भाग हैं, इसको जुताई में सहायता करने के लिए लगाया जाता है। तो एक हो गया Coulter. Coulter दो प्रकार का होता है, एक चाकूनुमा, इसका चित्र भी पूछता है, ये भी ध्यान दीजिएगा। तो ये चाकूनुमा Coulter है, और दूसरा जो है यहाँ पे दूसरा डिस्क टाइप Coulter, ये डिस्क टाइप Coulter है। ये ज्वाइंटर का फिगर है, ज्वाइंटर। तो अगर एग्जाम में ये पूछता है तो इसको आप तैयार करिए, अपने कॉपी पे लिख के याद करिए। Thank you.